Hi everyone, first of all good morning to all of you. So welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 50 One_Liner GK question के बारे में जो का, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सो, जल्दी से हम इन क्वेश्चंस को करेंगे आ, कम से कम समय में। सो, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन कहता है फर्स्ट होम मिनिस्टर कौन था इंडिया का? फर्स्ट होम मिनिस्टर था सरदार वल्लभ भाई पटेल। करंट में होम मिनिस्टर कौन है? श्री अमित शाह। श्री अमित शाह जो है करंट में हमारे अभी होम मिनिस्टर हैं। सेकंड बात की जाए तो फर्स्ट इंडियन जो थे जिनको नोबेल प्राइज़ मिला था फिजिक्स में, ये थे C V Raman. C V Raman को फर्स्ट नोबेल प्राइज़ दिया गया था फिजिक्स में। फिर बात करेंगे हम क्वेश्चन नंबर फोर की, थर्ड की। फर्स्ट इंडियन थे जिनको नोबेल प्राइज़ दिया गया था मेडिसिन में, तो आंसर रहेगा doctor Harbind Khorana. Question number four, first Indian जिनको नोबेल प्राइज़ दिया मिला था इकोनॉमिक्स में, सो राइट आंसर रहेगा अमर्त्य सेन। फिर बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की, तो क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है कि मोस्ट पॉपुलर सिटी कौन सी है वर्ल्ड में, तो टोक्यो। टोक्यो कहाँ पे? जापान में। तो मैं आपको बता दूं इसकी 38 मिलियन पॉपुलेशन है, 38 मिलियन। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है first Sikh prime minister of India, first Sikh prime minister थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। और मैं आपको बता दूं डॉक्टर मनमोहन सिंह जो थे इंडियन नेशनल कांग्रेस से बिलोंग करते थे, आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस से बिलोंग करते थे। No question number seven, question number seven, first women जिनको नोबेल प्राइज़ मिला, आ, मिला था इंडियन वुमेन, उसका नाम था Mother Teresa. Question number eight, smallest continent कौन सा वर्ल्ड का? ऑस्ट्रेलिया। सबसे बड़ा कौन सा है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Question number nine, largest delta, largest delta कौन सा है? लार्जेस्ट डेल्टा वर्ल्ड की बात करें तो सुंदरबन डेल्टा। कौन कौन सी रिवर इसको मिलकर बनाती है ये मुझे आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फर्स्ट वुमेन जिनको भारत रत्न अवार्ड मिला था ये थी इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी हमारी पीएम थी, फर्स्ट वीमेन, ठीक है, first women prime minister of India. और मैं आपको बता दूं भारत रत्न अवार्ड 1954 से स्टार्ट किए गए थे और हर साल तीन पर्सन को ये अवार्ड दिए जाते हैं 1954 से लेके 2019 तक। उसके बाद ये अवार्ड नहीं दिए गए हैं। तो मैं आपको बता दूं ये रिसेंट की ये 2019 के बाद अवार्ड नहीं दिए गए हैं। हर साल हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड इंडिया का और हर साल तीन ही पर्सन को दिया जाता है 2019 तक, उसके बाद अभी तक नहीं दिए गए, गए हैं क्योंकि कोविड की वजह से। Question number eleven, where is the railway staff college located? Railway staff college located कहाँ पे? वडोदरा में। Question number twelve, who was the first lady doctor? First lady doctor कौन सी? कादम्बिनी गांगुली। फिर बात करेंगे आगे नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है सोलर एनर्जी प्रोडक्शन जो है हाईएस्ट इन इंडिया कहाँ पे है? ये राजस्थान में। राजस्थान आप जानते हो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट थार डेजर्ट आपको राजस्थान में देखने को मिलेगा।
अशोक गहलोत करंट सीएम है राजस्थान के। Question number fourteen, which which is the most productive state of wind energy? Most productive state है तमिलनाडु। तमिलनाडु के बारे में आप सभी जानते हो, जानते होंगे कि बिल्कुल साउथ में आपको देखने को मिलेगा तमिलनाडु। ठीक है फ्रेंड्स, सो काफ़ी important exam point of view से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कहता है how much of the total energy install जो है installed capacity in India is derive from the wind energy, ये है सिक्स परसेंट। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कहता है when did the development of wind energy in India started? ये कब स्टार्ट की गई थी? ये गई थी नाइनटीन नाइन्टी में, नाइनटीन नाइन्टीज़। और क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कहता है atomic energy regulatory board establish किया गया था इंडिया में, ये किया गया था फिफ्टींथ नवंबर नाइनटीन एटी थ्री। फिर बात करेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन की। क्वेश्चन नंबर एटीन कहता है एटॉमिक जो है एटॉमिक एनर्जी रेगुलेटरी बोर्ड कहाँ पे है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कहता है फादर कौन है इंडियन सिनेमा का? तो दादा साहेब फाल्के अवार्ड के बारे में आपने सुना होगा, ये अवार्ड दिया जाता है। Question number twenty, first British governor to introduce dock system in India. Dock system कौन किस ब्रिटिश गवर्नर ने इंट्रोड्यूस किया था? ये थे Lord Dalhousie. Question number twenty one, in which state is Johar tunnel India कहाँ पे है? ये सबसे लार्जेस्ट जो टनल है कहाँ पे, कौन सी स्टेट में है? सो जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर अभी करंट ड्यूटी है। 2019 से जम्मू कश्मीर दो पार्ट में डिवाइड होता है, Ladakh and Jammu and Kashmir. Question number twenty two कहता है who was the third president of India who died during his tenure? ये है डॉक्टर जाकिर हुसैन। करंट में हमारे प्रेसिडेंट कौन है? रामनाथ, श्री रामनाथ कोविंद। ठीक है फ्रेंड्स, श्री रामनाथ कोविंद जो हैं करंट हमारे प्रेसिडेंट हैं। तो रामनाथ कोविंद का टेन्योर कितना रहेगा? फाइव ईयर रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, फिर बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कहता है when did the flag national flag rule of India came into force? ये आया था दो हज़ार दो में। Question number twenty four, which river is called Dakshin Ganga जिसको बोला जाता है और Ganga of South India? So right answer रहेगा जहाँ पे गोदावरी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कहता है लार्जेस्ट सोयाबीन प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सी है? ये है मध्य प्रदेश। कौन सी सिटी है जिसको बोला जाता है बोस्टन ऑफ इंडिया, जो है अहमदाबाद। और Tropic of Cancer passes through how many states of India? ये है eight state. Tropic of Cancer कहाँ पे है? ये आपकी अर्थ है फ्रेंड्स, सेंटर में जीरो डिग्री भी आपको इक्वेटर दिखेगा। Twenty three point twenty three and half degree south पे आपको दिखेगा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आपको दिखेगा twenty three and half degree north. ये आपको ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जहाँ पे दिखेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इंडिया की फोर स्टेट से एट स्टेट से जो निकल निकलता है। कौन कौन सी एट स्टेट है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कहता है कौन सी स्टेट है इंडिया की जो number of man is less than women, ये है केरला। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन कहता है Bhakra dam the highest dam in India is built in on which river, ये है सतलुज रिवर के ऊपर। मैंने सभी क्वेश्चन जो है सेलेक्टिव क्वेश्चन लिए हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। India first iron steel company जो है कहाँ पे लोकेटेड है, ये है जमशेदपुर। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कहता है which state of India is called sugar bowl, sugar bowl कौन सी स्टेट को बोला जाता है, ये है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ, योगी आदित्यनाथ। सो काफ़ी मैं आपको बता दूं इम्पोर्टेंट रहेगा आपके लिए। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू कहता है how many national highways are there in India, India में कितने नेशनल हाईवे हाईवेज हैं, twenty eight, two thousand twenty eight, sorry two hundred twenty eight, ठीक है friends. Question number thirty three कहता है which country is the largest producer of tin, tin की सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कंट्री कौन सी है, सो ये है China. Question number thirty four, river valley is called as Ruhr of India, इसको बोलते हैं Damodar valley. Question number thirty five, which state of in India is known as India's food repository, तो है पंजाब। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स कहता है where is Shanti valley located, Shanti valley कहाँ पे लोकेटेड है, केरला में। उसके बाद वेयर is Madurai, Madurai कहाँ पे है, तमिलनाडु में। Question number thirty eight, headquarter कहाँ पे, बोटेनिकल सर्वे ऑफ इंडिया कहाँ पे लोकेटेड है, ये लखनऊ में है। Question number thirty nine, which is the most important source of energy in India, most important source of energy कौन सा है, coal energy. Question number forty कहता है national science day is celebrated on, जो किया था ट्वेंटी एट फरवरी को। ट्वेंटी एट फरवरी को फ्रेंड्स क्यों किया था, क्योंकि इसी दिन डॉक्टर सी वी रमन ने रमन इफेक्ट को फाउंड किया था, ठीक है। तो इसी की वजह से जब रमन इफेक्ट उन्होंने फाउंड किया गया था तो इसी वजह से इनको फिजिक्स में क्या मिला था, नोबेल प्राइज़ मिला गया, मिला था किसको, डॉक्टर सी वी रमन को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन कहता है इंडिया की लेंथ कितनी है कोस्ट लाइन की, so six thousand one hundred kilometre. Question number forty two, what is the number of states along the coast line India, Jin nine states हैं इंडिया की, ठीक है। जैसे आपने देखा गुजरात है, आपकी महाराष्ट्र है, केरला है, कर्नाटका है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, इस तरीके से नाइन स्टेट बनती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री कहता है which is the most southern most tip of mainland in India, ये आपकी है कैम कैमोरिन, साउथ, ये आपकी साउथ में है कैम कैमोरिन, ठीक है फ्रेंड्स। लास्ट में आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेगी लास्ट। उसके बाद southern most point of India, southern most point of India कौन सा है, ये इंदिरा पॉइंट। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है काफ़ी। कौन सा बॉर्डर जो है डिटरमाइन करता है इंडिया एंड चाइना को, जो है McMahon line. Question number forty six, the line dividing India and Pakistan, इसको बोलते हैं Radcliffe line.
और फ्रेंड्स एक इंडिया और अफगानिस्तान को करता है, उसको क्या बोलते हैं? इंडिया एंड अफगानिस्तान को उसको बोलते हैं दुरंद लाइन, दुरंद लाइन, ठीक है friends, Durand line. Question number forty seven, which has the longest terrestrial border with country, ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश के सबसे इंडिया के अगर बात करें, इंटरनेशनल बाउंड्री की बात करें तो बांग्लादेश के साथ फोर थाउजेंड किलोमीटर का बॉर्डर जो है इंडिया का टच करता है। और अगर हम सबसे कम की बात करें तो वो है आपका अफगानिस्तान, अफगानिस्तान से सबसे कम करता है, बांग्लादेश से सबसे ज़्यादा और अफगानिस्तान से कम। फिर बात करेंगे जहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट की, first electric train run in India ये चली थी 1925 में। और by what name is the eastern sea board of India known, इसको बोला जाता है कोरोमंडल कोस्ट। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टी कहता है in which hemisphere India is located, India कौन से हेमिस्फीयर में लोकेटेड है? इंडिया लोकेटेड है हमारे नदर्न एंड ईस्टर्न। तो मैं आपको जहाँ पे लास्ट में एग्जांपल बताता हूँ नदर्न और ईस्टर्न कैसे हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको थोड़ा सा जहाँ पे बता देता हूँ, ये हमारा है सपोज ये अर्थ है, ये हमारा आ गया आपका सदर्न हेमिस्फीयर, ये हम, हमारा आ गया नदर्न हेमिस्फीयर। और इंडिया कहाँ पे है? इंडिया ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर फ्रेंड्स ये एक इमेजिनरी लैटिट्यूड है, ये कोई नहीं आपको, आप मत समझो कि ये एक अर्थ के ऊपर जो लाइनें खींची हुई, ये नहीं, ये एक इमेजिनरी लाइन्स है। और जहाँ पे इंडिया फॉल करता है, क्योंकि सेंटर में से निकलता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया के, तो मैं आपको बता दूं इंडिया जहाँ पे लाई करता है, आप देख सकते हैं जहाँ पे फ्रेंड्स, मैं आपको जहाँ पे बता दूं, आप देख सकते हैं इंडिया जो लाई कैसे करता है। इंडिया जो एक लाई करता है, ये तो पहले एक नदर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है, और नदर्न हेमिस्फीयर में कहाँ लाई करता है? ईस्टर्न साइड में, ये आप देख सकते हैं ईस्टर्न साइड। तो तभी बोल आंसर आया आपका नदर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर, ये आंसर रहेगा आपका। तो ये थे फ्रेंड्स आज के हमारे One_Liner क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.